Good morning class, study portal में आप सभी का स्वागत है। STUDY PORTAL पे मैं हूं आपका दोस्त गौरव। तो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि STUDY PORTAL पे आपको विभिन्न एग्जाम्स जैसे C T E T, C TET हो गया, K V S, N V S और आपके D S S B और अन्य बैंकिंग, एस एस सी जैसे सभी एग्जाम्स के वीडियो लेक्चर्स आपको चैनल पर मिल जाएंगे। साथ के साथ अगर आपको प्रिंटेड नोट्स चाहिए तो उसके लिए आप इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे आपको वीडियो नोट्स उपलब्ध हैं। ओके, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक वो है Fuel या ईंधन। ठीक है, Fuel या ईंधन। Fuel क्या होता है? Fuel या ईंधन वह पदार्थ होते हैं जो क्या करते हैं, स्वयं क्या करते हैं, जलते हैं या किसी और के साथ रिएक्शन करके जलते हैं तथा ऊष्मीय ऊर्जा पैदा करते हैं या हीट एनर्जी पैदा करते हैं। ठीक है, या हीट पैदा करते हैं, सीधे सीधे ये मान लो। तो क्या करते हैं, स्वयं या दूसरों के साथ प्रतिक्रिया या रिएक्शन करके ऊष्मा पैदा करते हैं। ठीक है, तो ये होते हैं आपका Fuel या ईंधन। और Fuel जो है वो उनकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक होती हैं या कुछ विशेषताएं होती हैं। तो सबसे पहले हम बात इन्हीं की करेंगे कि क्या होती है Fuel की, क्या क्या विशेषताएं होती हैं, विशेषताएं या कैरेक्टरिस्टिक। कैरेक्टरिस्टिक में पहला जो कैरेक्टरिस्टिक है वो है कि जो एक आदर्श ईंधन है, आदर्श ईंधन वो सस्ता व आसानी से उपलब्ध होना चाहिए, आसानी से उपलब्ध होना चाहिए। ठीक है ना, सबसे पहले तो Fuel सस्ता हो, दूसरा आसानी से अवेलेबल हो। दूसरा जो Fuel है वो कैसा होना चाहिए, ईंधन का भंडारण आसान होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि वो क्या हो, स्टोरेज करने में आसानी हो। अगर स्टोरेज का मतलब अगर जो Fuel है वो ऐसा है कि हवा में रखते ही अगर उसमें आग लग जाएगी या वो एक्सप्लोसिव है, उसमें विस्फोट हो सकता है, तो इस प्रकार का Fuel जो है वो उसको स्टोरेज करना आसान नहीं होगा, वो मुश्किल होगा। ठीक है, तीसरा Fuel होना चाहिए कैसा कि जलने पर जलने पर हानिकारक गैस ना दे ना देता हो, ठीक है ना। किसी भी प्रकार की जो हार्मफुल गैसेस हैं वो रिलीज ना होती होंगी, वो रिलीज नहीं होनी चाहिए, मतलब कुल मिला के, या होती है तो कम से कम होनी चाहिए। अगर हार्मफुल गैस रिलीज होती है तो वो फिर अच्छा Fuel नहीं माना जाएगा। चौथा जो है वो उसके ऊष्मीय ऊर्जा का का मान अधिक होना चाहिए, ठीक है। तो ऊष्मीय ऊर्जा या ऊष्मीय मान उसको कहते हैं, वो उच्च होना चाहिए, अधिक होना चाहिए। इसका क्या मतलब होता है, कैलोरीफिक वैल्यू हाई होनी चाहिए। अब मैं आपको इसको अलग से ही एक इसके बाद बताता हूँ कि कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है, ठीक है ना। फिलहाल आप पांचवा देख लीजिए। तो पांचवा है और अंतिम है कि इसका जो दहन है ना अधिक तीव्र हो और ना ही धीमा, ठीक है। तो Fuel ना तो बहुत तेज जलना चाहिए, ना ही बहुत स्लो उसका बर्निंग होनी चाहिए, उसकी बर्निंग भी ठीक ठाक होनी चाहिए, तब उसको एक अच्छा Fuel माना जाएगा। तो इस प्रकार से ये Fuel के अच्छे Fuel के एक कुछ कैरेक्टरिस्टिक हैं। सस्ता वो आसान होना चाहिए, भंडारण आसान होना चाहिए, उस पर जो हानिकारक गैस है वो रिलीज नहीं होनी चाहिए, फिर वो जो कैलोरीफिक वैल्यू है उसका मान हाई होना चाहिए, और वो जो है वो अधिक तेजी से न जलता हो, ना ज़्यादा तेज कम, न ज़्यादा स्लो वो जलता हो, ठीक है ना। तो ये इसकी वैल्यू है कुछ। अब हम बात कर लेते हैं कि कैलोरीफिक वैल्यू क्या चीज़ होती है, या जिसको आप कह रहे हैं, मैंने अभी बताया कि ऊष्मीय मान उच्च होना चाहिए। तो ऊष्मीय मान जिसको आप कहते हैं कैलोरीफिक वैल्यू, ठीक है। तो कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है, किसी भी ईंधन के एक ग्राम को हवा या ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाने पर प्राप्त ऊर्जा, यानी कि एक ग्राम अगर हम उस चीज का, उस Fuel का जलाएं हवा में या ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, तो वो कितने एनर्जी देगा, वो उसे क्या कहलाएगा, सी एफ वैल्यू या कैलोरीफिक वैल्यू। और जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो अलग अलग जो Fuel है उनकी अलग अलग होती है। अब जो नॉर्मल पेट्रोल है उसकी कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है, कम होगी, लेकिन जो हाई क्वालिटी का जो वायुयान में यूज होता है, एरोप्लेन्स में बड़े बड़े जंबो जेट्स चलते हैं, तो वो जो जेट्स हैं उनमें जो Fuel यूज होता है वो होता है हाई कैलोरीफिक वैल्यू, उसकी सी एफ वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई होती है, ठीक है ना, इसीलिए वो तेल महंगा आता है, ठीक है। तो वो डिसाइड होता है कि पर ग्राम जो है वो किसी Fuel का जलाने पर कितनी वो एनर्जी को पैदा कर रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। तो ये आपने आपको बता दिया मैंने। इसका जो मात्रक है इसको हम मापते हैं किसमें, या तो आप जिस जिसको जैसे उष्मा को जिसमें मापते थे उसी में मापेंगे, तो इसको हम या तो मापेंगे कैलोरी में या आपका जूल में, ठीक है। तो जूल या कैलोरी में हम क्या करेंगे, कैलोरीफिक वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। अगर हम सबसे अच्छे Fuel की बात करें कैलोरीफिक वैल्यू के हिसाब से, तो सबसे अच्छा जो Fuel है वो माना जाता है हाइड्रोजन, ठीक है ना। लेकिन जो हाइड्रोजन Fuel है वो स्टोरेज करना जो है वो थोड़ा महंगा पड़ता है, इसलिए उसको सामान्य यूज नहीं कर सकते। जैसे आप नॉर्मल गाड़ी में या पेट्रोल डीजल जैसा यूज हो रहा है वैसे वो यूज नहीं हो सकता है, जैसे एल पी जी यूज हो रहा है वैसे भी यूज नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि उसकी जो भंडारण करने के लिए वो, क्योंकि वो क्या एक्सप्लोसिव है बहुत ज़्यादा हाइड्रोजन, ठीक है। इसीलिए जो हाइड्रोजन है वो हाई कैलोरीफिक वैल्यू होने के बाद भी यूज केवल कहाँ होता है, क्यों जो अंतरिक्ष में जाने वाले विमान हैं उनमें यूज होता है ज़्यादातर, ठीक है ना। जो आपके जेट्स होते हैं, समझ कह रहे हैं जो या स्पेस जेट्स कह सकते हैं, उनमें यूज होता है। तो उनमें क्यों यूज होता है, क्योंकि ये ज्वलनशील है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा एक्सप्लोसिव है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा हीट होती है जब ये जलता है, तो इस वजह से ये केवल आपके अंतरिक्ष यात्री जो अंतरिक्ष विमान होते हैं उसमें प्रयोग होता है, सामान्यतः ये हाइड्रोजन Fuel यूज नहीं होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से क्योंकि इसकी सी एफ वैल्यू के हिसाब से ये सबसे अच्छा Fuel माना जाता है हाइड्रोजन Fuel, ठीक है। और इसमें और क्या चीज़ रहेगी, हाँ एक और चीज़ आपको याद रखनी है कि हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन माना गया है, ईंधन कहा जाता है, ठीक है। भविष्य का ईंधन फ्यूचर Fuel क्यों कहा जाता है? क्योंकि अभी तो इसका प्रॉपर यूज नहीं हो पाता है छोटे लेवल पर, क्योंकि ये एक्सप्लोसिव है इस वजह से। लेकिन भविष्य में अगर टेक्नोलॉजी में सुधार आता है तो हो सकता है कि हाइड्रोजन से चलने वाली जो ट्रेन्स हैं वो भी हाइड्रोजन से चलने लग जाएं, धीरे धीरे जो छोटी गाड़ियां हैं, बसेस हैं, वो भी हाइड्रोजन से चलने लग जाएं, क्योंकि ये फ्यूचर का ईंधन है, फ्यूचर का Fuel, इसमें संभावनाएं हैं मतलब कुल मिला के, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये है आपका कैलोरीफिक वैल्यू, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कुछ Fuel के बारे में। अगर हम कुछ फ्यूल्स को डिस्कस कर लेते हैं, जिसमें सबसे पहले है आपका कोल गैस। कोल गैस, तो जो कोल गैस है वो एक बहुत अच्छा Fuel माना जाता है। और ये क्या है, कई सारी गैसों का मिश्रण है, कई गैसों का मिश्रण है, जिसमें मुख्यतः कौन कौन सी गैसें हैं आपका मीथेन हो गई, कार्बन मोनोऑक्साइड मोनोऑक्साइड, ठीक है, मीथेन हो गई, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गई आपके, और हाइड्रोजन हो गया, ठीक है, और अन्य हाइड्रोकार्बन। इसमें सबसे ज्यादा जो प्रेजेंट होती है वो होती है मीथेन गैस, ठीक है। तो ये इन सारी जो गैसें हैं इनका मिक्सचर करके हम बना देते हैं क्या, कोल गैस, जिसको आप कोयला गैस भी कहते हैं, ठीक है ना, कोल गैस। तो कोल गैस एक अच्छा अच्छा Fuel माना जाता है, क्योंकि ये अपेक्षाकृत जो है वो अच्छी वैल्यू देता है, कि हीट अच्छी देता है, मतलब पावर अच्छी देता है, ठीक है। तो ये है आपके कोल गैस। दूसरी इंपॉर्टेंट जो गैस है जो कि बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछी जाती है वो है वाटर गैस, ठीक है। इसको आप कहते हैं, हिंदी में नाम याद रख सकते हो तो रख लेना, इसको हिंदी में कहते हैं आप भाप अंगार गैस, या इसको भाप अंगार गैस कहते हैं, लेकिन आप वाटर गैस ही है क्योंकि एग्जाम में वाटर गैस आता है, और वाटर गैस दो तीन बार आ चुका है। ये क्या होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन, ठीक है। कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन जो है वो क्या कहलाता है, वाटर गैस कहलाता है। और ये एक बहुत अच्छा Fuel माना जाता है क्योंकि ये अपेक्षाकृत सस्ता है, ठीक है ना। और ये कोल गैस में भी यूज किया जाता है, इंडिपेंडेंटली भी, मतलब कई जगह पर ये एज ए Fuel इस्तेमाल होता है वाटर गैस। जैसे कि परमाणु जो भट्टी है जिसको आप क्या कहते हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर, तो न्यूक्लियर जो रिएक्टर है वहां पर ये यूज होती है वाटर गैस एज ए मंदक के रूप में यूज होती है, मतलब वहां पर रिएक्शन को स्लो करने के लिए यूज होती है कौन सी, वाटर गैस, ठीक है। तो ये आपको याद रखनी है। तीसरी तीसरा जो Fuel है वो है, सॉरी दोस्तों लाइट चली गई थी, तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। तो हम हम पढ़ रहे हैं Fuel, ठीक है, ईंधन। ईंधन में मैंने आपको बता, अभी मैं बता रहा था आपको कि वाटर गैस, कि वाटर गैस किसको बोलते हैं, भाप अंगार गैस। वाटर गैस का मतलब होता है कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन, इनका जो कॉम्बिनेशन है इसको वाटर गैस कहते हैं। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट जो है वो है प्रोड्यूसर गैस, जिसको आप कहते हैं वायु अंगार गैस, ठीक है। तो ये होती है आपके इसी के मिलते जुलते, बस अंतर इतना होगा, कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस नाइट्रोजन, ठीक है ना, कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस नाइट्रोजन होगा प्रोड्यूसर गैस, ठीक है। तो ये जो यूज होती है ये इसका बहुत, क्योंकि इसकी कैलोरीफिक वैल्यू अच्छी है और ये अच्छा यूज होता है इसका कि इसका होता है कांच इंडस्ट्री में यूज, कांच उद्योग में, यानी कांच निर्माण उद्योग में एज ए Fuel यूज होता है कौन सा, प्रोड्यूसर गैस का। उसके अलावा जो है वो धातु निष्कर्षण में, धातु निष्कर्षण यानी कि मेटल जो है उसको निकालने के लिए या मेटल का एक तरह से निर्माण करने के लिए जो उसके अयस्क होते हैं उससे मेटल किस प्रकार से निकाला जाता है, उसमें यूज होता है प्रोड्यूसर गैस, ठीक है। तो अब आप समझ गए कि प्रोड्यूसर गैस क्या होती है। तो चलिए आगे चलते हैं। आगे जो हम बात करेंगे वो है मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो है प्राकृतिक गैस, Natural Gas. ये क्या होती है, जो Natural Gas है वो क्या होता है, तेल के कुओं से बाई प्रोडक्ट के रूप में निकल रही निकल।
ठीक है ना। जो आपके तेल के कुएं हैं जितने भी अरब देशों में या जहाँ पे भी तेल ज़्यादा निकलता है, वहाँ पर एज ए बाई प्रोडक्ट तेल के साथ साथ बहुत सारी गैसें भी होती हैं, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, नेचुरल गैसेज या प्राकृतिक गैसें कहते हैं। उसमें मुख्यतः कौन कौन सी गैस होती है? मीथेन तथा ईथेन। मीथेन व ईथेन ये मुख्य रूप से दो गैसें हैं जो एज ए बाई प्रोडक्ट निकलती हैं तेल के कुएं से। अब आपने देखा होगा क्योंकि ये ज़्यादा क्लीन एनर्जी मानी जाती है, ज़्यादा क्लीन, तो आजकल जो है वो कई जो देश जैसे ओपेक जो कंट्रीज है उनका फोकस अब किस पे है, इस गैस पे बना निर्माण पे है, बजाय तेल के वो ज़्यादा फोकस Natural Gas पे कर रहे हैं। आपने पिछले साल सुना होगा कि कतर जो है वो अब ओपेक से हट गया। ओपेक क्या होता है? Organisation of petroleum exporting countries. तो ओपेक से उसने हटना का वादा कहा कि अब हम तेल नहीं प्रोड्यूस करना चाहते, तेल के उत्पादन को कम करना चाहते हैं और उसके बजाय हम क्या चाहते हैं कि हम Natural Gas को प्रोड्यूस करें, क्योंकि वो भी क्या होता है, कुएं से ही प्रोड्यूस होता है एज ए बाई प्रोडक्ट। ठीक है, तो ये है आपका Natural Gas. ठीक है, तो मैंने आपको बता दिया कि मीथेन और जो इथेन है वो Natural Gas के मुख्य प्रोडक्ट होते हैं। ठीक है ना। उसके बाद हम आगे चलते हैं। आगे जो हम बात करेंगे वो है आपका Fossil Fuel. Fossil Fuel या जीवाश्म ईंधन। तो फॉसिल कैसे बनते हैं? पेड़ पौधे हो गया, जीव जंतु, ये सब जब मर जाते हैं तो इनकी हजारों लाखों वर्ष तक जो है वो इनके कहीं चट्टानों के नीचे ये दब जाते हैं और धीरे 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 करके क्या होता है, ये फॉसिल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, जीवाश्म में। और ये जीवाश्म जो है वो चट्टानों के नीचे दबते रहने से एक के बाद एक लेयर चढ़ती जाती है और फाइनली ये कई हजार सालों में किसमें इनसे क्या निकलने लग जाता है, ये Fuel निकलने लग जाता है, तेल निकलने लग जाता है। तो उसी तेल को हम क्या कहते हैं कि वो जिया जीवाश्मीय तेल है। ठीक है ना। और वो कौन कौन से होते हैं आज की डेट में अगर हम बात करें तो वो कौन कौन से हैं आपके? कोयला, कोयला एक Fossil Fuel है, पेट्रोलियम, ठीक है, तो कोयला हो गया आपका, पेट्रोलियम हो गया, प्राकृतिक गैस हो गया, ठीक है, Natural Gas जो मैं आपको अभी बता रहा था, तो ये सारे क्या है आपके Fossil Fuel है। ठीक है, अब हम एक एक करके देख लेते हैं थोड़ा सा।
सबसे पहले हम देख लेते हैं आपका कोयला। आप जानते हैं कि जो कोयला या कोल वो आज के समय में भी क्या है, लगातार जो है एनर्जी का जो सबसे बड़ा स्रोत भारत में है या का दुनिया के काफ़ी देशों में अभी तक बना हुआ है, ठीक है ना। तो जो कोल है वो एनर्जी का सोर्स माना जाता है और कोल जो है वो हालांकि एक अच्छा Fuel नहीं माना जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी जब विकल्प नहीं है तो एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए इसका इस्तेमाल करना ही पड़ता है कोल का, ठीक है। तो जो कोल है वो उसकी उसमें मेनली से कार्बन से बना होता है, लेकिन कार्बन की जो मात्रा है वो पर, हर प्रकार के कोयले में अलग अलग नहीं होती, एक समान नहीं होती बल्कि अलग अलग होती है। तो उसी आधार पर जो है कोयले को क्या है मुख्यतः चार भागों में बांटा गया है। चार भागों में बांटा गया है, कौन कौन से हैं? पिट, लिग्नाइट, ठीक है, और आपका तीसरे प्रकार का जो कोयला है आपके बिटुमिनस बिटुमिनस और चौथा आपका एंथ्रासाइट, ठीक है। तो ये चार प्रकार से जो है वो कोयले को डिवाइड किया गया है, किस किस के आधार पर? कार्बन की परसेंटेज के आधार पर। तो जो सबसे अच्छा जो अच्छा बेस्ट क्वालिटी का कोयला है वो कौन सा है? एंथ्रासाइट है। सबसे अच्छा या उत्तम क्वालिटी की जिसको बोल सकते हैं वो है एंथ्रेसाइट कोयला। इसको हिंदी में भी इनको यही बोलेंगे, ठीक है, पिट, लिग्नाइट, बिटुमिनस और एंथ्रेसाइट। एंथ्रेसाइट सबसे अच्छा कोयला माना जाता है। उसके बाद सेकंड नंबर पर जो बिटुमिनस है ये क्या माना जाता है? माना नहीं जाता, बल्कि ये सबसे ज्यादा पाया जाने वाला है, यानी कि जो मोस्ट कॉमन कोयला है जो पाया जाता है मोस्ट दुनिया के ज्यादातर भागों में वो है बिटुमिनस कोयला, ठीक है ना। और जो लिग्नाइट है उसको कहते हैं आप भूरा कोयला, ठीक है ना, क्योंकि ये भूरे कलर का होता है, ठीक है। और जो पिट है ये सबसे घटिया क्वालिटी का कोयला माना जाता है, क्योंकि इसमें कार्बन की परसेंटेज बहुत कम होती है, इस वजह से ये क्या करेगा, धुआं ज्यादा छोड़ेगा, एनर्जी कम प्रोड्यूस करेगा। जब जो एनर्जी कम प्रोड्यूस करेगा, धुआं ज्यादा करेगा, तो इसका मतलब वो खराब कोयला होगा, है ना। तो ये है आपका कोयला, ये याद रखना आप लोग, क्योंकि ये बहुत बार इसके टाइप्स पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। अब इसमें इसका यूज कहाँ होता है? यूज तो आप लोगों को पता ही है कि कोयले का जो यूज है वो आपकी जो भट्टियां हैं उनमें यूज होता है, ठीक है ना। और जो बॉयलर्स हैं जिसमें आप बॉयल करते हैं, जैसे कहीं तंदूर वगैरह जिसको कहते हैं, उनमें ये यूज होते हैं। उसके अलावा जो है आपके इंजन्स जो है बहुत सारे वो कोयले की मदद से चलते हैं। तो ऐसे वेरियस जो यूजेस हैं वो आज के डेट में कोयले के हैं, ठीक है ना। तो ये है आपका कोल, ठीक है।
आगे चलते हैं। आगे जो नेक्स्ट हमारा Fossil Fuel है वो है आपका पेट्रोलियम, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जो पेट्रोलियम है वो क्या होता है, एक चिकना तेलीय द्रव होता है जो काले कलर का होता है या भूरे कलर का होता है, जो कि निकाला जाता है उस समय उसको बोलते हैं आप रॉ मटेरियल या कच्चा तेल। यानी जो कुएं हैं तेल के या जो भी उनके स्रोत होते हैं उनसे जब तेल निकलता है तो वो कच्चा तेल होता है, एकदम काला द्रव होता है। उसको फिर क्या किया जाता है, फिल्टर किया जाता है, किससे, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन। प्रभाजी जो आसवन विधि है उसके द्वारा जो है वो तेल को शुद्ध किया जाता है और उसके द्वारा उसके बाद वो क्या होता है, अनेक हाइड्रोकार्बन्स में डिवाइड हो जाता है, अनेक हाइड्रोकार्बनों में विभाजित। इसका मतलब कि अब जो है तेल, कच्चा जो तेल है जब वो फिल्टर होता है उसके बाद उससे कई सारे हाइड्रोकार्बन निकलते हैं जो एज ए बाय प्रोडक्ट होते हैं। तो वो कौन कौन से होते हैं आपका, बहुत सारे होते हैं। एसफाल्ट बोलते, एसफाल्ट बनता है इससे, ठीक है। दूसरा होता है ये वैक्स, इसको बोलते हैं आप कौन सा वैक्स, प्रो प्रो पैराफिन, पैराफिन वैक्स, जो वैक्स बनाने के काम में आते हैं। एसफाल्ट हो गया, पैराफिन वैक्स हो गया। आपके लुब्रिकेंट्स, लुब्रिकेंट्स का मतलब जो चिकने चिकनाई के लिए यूज होता है, जैसे आपका ग्रीस हो गया और इंजन ऑयल हो गया, ठीक है। तेल बहुत सारे होते हैं जो इन कामों में यूज होते हैं, वो सब इसी से बनते हैं। उसके अलावा आपका Fuel की बात करें तो पेट्रोल हो गया जो कि सबसे उत्तम क्वालिटी का। उसके बाद जो थोड़ा खराब क्वालिटी वाला है वो डीजल, ठीक है। उसके अलावा जो यूज होता है वो अगर बात करें, पेट्रोल निकलता है, डीजल निकलता है, फिर एक तीसरी चीज निकलती है वो है केरोसिन, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमने देखा कि जो एकमात्र कच्चा तेल होता है, रॉ ऑयल होता है, उससे क्या है बहुत सारी चीजें बाई प्रोडक्ट्स में निकलती हैं। जो केरोसिन भी उसी में होता है, जो घरों में यूज होता है, मिट्टी का तेल वो भी उसी से प्रोड्यूस होता है। तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं, उसको डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन से फिल्टर करते हैं। तो ये एक कैसा है, पेट्रोलियम के अंदर ही आता है ये सारी चीजें, ये सारे प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो ये है आपका Fuel, ये भी एक Fossil Fuel माना जाता है, ठीक है। तो ये है। अब आगे चलते हैं, आगे जो तेल एक रह गया है वो है रॉकेट ईंधन, रॉकेट ईंधन, roket fuel. तो जो रॉकेट का Fuel होता है वहां पर जो है वो दो प्रकार के Fuel होते हैं, लेकिन उन फ्यूलों को Fuel ना बोल के क्या बोला जाता है, प्रोपेलेंट। रॉकेट में जो Fuel यूज होते हैं उनको प्रोपेलेंट या प्रणोदक कहा जाता है, जो कि क्या करते हैं, रॉकेट को प्रोपल्सन देने का काम करते हैं। प्रोपल्सन का मतलब होता है कि जब रॉकेट को ये जो प्रोपेलेंट है उस पर आग लगती है तो वो बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या कर देगा, ज्वाला को उत्पन्न करेगा, आग को पैदा करेगा, तो एनर्जी को प्रोड्यूस करेगा और न्यूटन के थर्ड लॉ से वो जो एनर्जी है वो बैक फायर करेगी और रॉकेट ऊपर की तरफ जाएगा। होता कि नहीं होता है? आपने देखा होगा कितनी ज़्यादा अमाउंट में जो है वो जब रॉकेट को भेजा जाता है तो बहुत सारा धुएं का एक तरह से अंबार उठ जाता है और साथ के साथ बहुत सारी गैसें निकलती हैं और इतनी ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है कि उससे रॉकेट ऊपर की तरफ उसको प्रोपल्सन मिल जाता है। वो प्रोपल्सन मिलता है, इसीलिए इस इसके जो Fuel है उसको प्रोपेलेंट कहा जाता है। और वो दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है सॉलिड प्रोपेलेंट और दूसरा लिक्विड प्रोपेलेंट। ठीक है, तो सॉलिड और लिक्विड दो प्रकार के जो प्रोपेलेंट्स हैं वो यूज होते हैं। ठीक है, तो जो अगर मैं मुख्यतः प्रोपेलेंट्स की बात करूं कौन कौन से होते हैं, तो आपके liquid hydrogen, liquid hydrogen, liquid ammonia, ठीक है, अमोनिया हो गया, और उसके अलावा हाइड्राजीन, हाइड्राजीन और क्या होते हैं आपके अल्कोहल। ये सारी की सारी चीजें एज ए प्रोपेलेंट यूज की जाती हैं रॉकेट के अंदर। ठीक है, तो इस प्रकार से ये आपका Fuel होता है रॉकेट में, जो जिसको हम प्रोपेलेंट कहते हैं, जो दो प्रकार के होते हैं, ये तो वो सॉलिड होते हैं या आपके लिक्विड होते हैं, दो स्टेट में होते हैं। लेकिन उसके अलावा आजकल एक तीसरे प्रकार का Fuel भी आने लग गया है जिसको कह रहे हैं हम हाइब्रिड Fuel. ठीक है ना, तो जो हाइब्रिड टेक्नोलॉजी है वो क्या होती है कि वो दोनों चीजों को मिक्स कर देते हैं। हाइब्रिड Fuel मतलब वो सॉलिड और लिक्विड प्रोपेलेंट को मिक्स करके इस प्रकार का प्रोपेलेंट बनाया जाता है जो ज्यादा एनर्जी को ले जा सकता है या ज्यादा प्रोड्यूस एनर्जी करता है, तो वो हाइब्रिड Fuel होता है। तो वो भी आजकल इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो ये है आपका रॉकेट ईंधन।
और लास्ट में जो हम इसमें बात करेंगे वो है आपके बायोगैस, बायोगैस, ठीक है। तो जो बायोगैस है भाई वो क्या होती है? बायोगैस का मतलब होता है कि कोई जो पुराने जीव जंतु हैं वो मर गए, पेड़ पौधे उनकी पत्तियां गिर गई, इन सारी जगहों को, सारी चीज़ों को एक जगह पे इकट्ठा करके सड़ाने के लिए छोड़ देते हैं और वहाँ पर हल्की पानी की या नमी की मात्रा छोड़ देते हैं। इसके कारण से क्या होता है, वो जल्दी सड़ जाता है और जब वो सड़ जाता है तो उसमें क्या होता है, अरे बहुत सारी प्रकार की जो गैसेज हैं वो उनका एक मिश्रण बन जाता है। कौन कौन सी गैसें आ जाती है उसमें? आपका मीथेन आ जाती है, ठीक है, आपकी अमोनिया, ठीक है, हाइड्रोजन हो गया, एच टू एस गैस हो गया, ये सारी जो गैसेज हैं, उसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड, ये जो सारी गैसेज हैं ये एक तरह से इनका मिक्सचर जो है वो वो बन जाता है वहां पर। कहाँ पर? जहां पर वो चीज़ हमने सड़ाई है। तो वो फाइनली जो है उस गैस को हम अलग कर लेते हैं और वो गैस जो है वो यूज होती है बहुत जगह पे, इवन वो आप उसको खाना पकाने में भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। तो वो उसी को हम कहते हैं आपका बायोगैस, जिसका एक उदाहरण है कौन सी गैस? गोबर गैस, ठीक है ना। तो जो गोबर गैस है वो एक बायोगैस है और ये काफी क्लीन टेक्नोलॉजी, क्लीन गैस मानी जाती है, क्लीन गैस यानी कि बिल्कुल भी धुआं नहीं देती है, काफी क्लीन होती है, एक तरह से वो करती है, मतलब ये बोल सकते हैं आप कि इसकी कैलोरीफिक वैल्यू ठीक होती है और ये पोल्यूशन कम करती है, ठीक है ना। इसीलिए बायोगैस के निर्माण पर ज़्यादा से ज़्यादा जोर दिया जाता है आज की डेट में, ठीक है। तो ये है। इसके अलावा जो गैस आपका एक बताना भूल गया हूँ मैं कि जो गैसेस होती हैं वो जो उसमें भरी जाती हैं आपके सिलेंडरों में, तो वो कौन सी गैस होती है? C N G, sorry L P G, इसको क्या कहते हैं? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ठीक है, एल पी जी। तो यहाँ पर जो इसका जो मेन अमाउंट होता है वो होता है ब्यूटेन। ये हमेशा याद रखना आप, क्योंकि जो ब्यूटेन होता है वो समय तक गैस अवस्था में होता है, लेकिन उसको क्या किया जाता है, कंप्रेस किया जाता है और लिक्विड स्टेट में लेके उसको सिलेंडरों में भर दिया जाता है। तो उसके बाद उसको लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस कहते हैं, वरना वो क्या है, एक पेट्रोल गैस है। और ये जो ब्यूटेन है इसमें क्योंकि कोई भी गंध नहीं होती है, कोई भी इसमें ना तो ये कलर होता है, तो इस वजह से ये खतरा पैदा कर सकती है। तो इसलिए इसमें क्या किया जाता है, ऐड किया जाता है इथाइल मरकप्टेन, इथाइल मरकैप्टेन या मरकप्टेन बोल सकते हैं आप। ये गैस जो है ये क्या होती है, हल्की सी गंध को पैदा करती है ताकि अगर लीकेज हो तो पता लग जाए, ठीक है। तो इस तरीके से मेन जो कंटेंट है एल पी जी का वो क्या होता है, ब्यूटेन होता है, ठीक है। तो फाइनली भाई अब हम सारी गैसेज हमने पढ़ ली हैं, सारे Fuel, ठीक है। तो ये है, तो आज हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की है। इलेक्ट्रोलाइटिक जो मैंने आपको सेल्स के बारे में बताया शुरू में, उसके बाद उसके यूजेस भी बताए, फिर मैंने आपको Fuel बताया, उसकी कैलोरीफिक वैल्यूज़ के बारे में बताया, फिर मैंने आपको बताया कि कोल गैस क्या होती है, वाटर गैस आपकी प्रोड्यूसर गैस क्या होती है, फिर आपके Natural Gas क्या होती है, उसमें Fossil Fuel जो है उससे कैसे गैस कौन कौन सी बनती है और कौन कौन सी गैसें आपके पेट्रोलियम पदार्थों से मिलकर बाय प्रोडक्ट के रूप में तैयार होती हैं, ठीक है। तो ये सारे Fuel हमने डिस्कस किए आज। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को कुछ काम का मटेरियल मिला होगा, कुछ चीज़ें कुछ ना कुछ आपको इससे नॉलेज मिलेगा, मुझे ऐसी आशा है। तो आप लोग बने रहिए इसी तरीके से, हम लोग आगे के आने वाली क्लासेस में आपका नेक्स्ट जो है वो फिजिक्स का एक नया टॉपिक डिस्कस कर लेंगे। फिलहाल के लिए आप लोग बने रहिए और तैयारी करते रहिए, ठीक है। तो thank you class और have a good day. Okay, thank you.